याच विज़ी थे मैं बेटेबेटे सुच रहा था कि अड़ानी की समपति बच के से गिया एक रिपोर्ट अभी पढ़ रहा था मैं हेंडन बर गई एडन बर्ग ने जितनी वी रिपोर्ट आद तक दीए न वह सभी कंपणीज बर्वाद हो गई है तो मैं सुच रहा हैं कि इतने समपति बच के से व्य सिगी इसके पीचे का कारण हें ने फिक पीछे का आपनि की जीनियस माइन्नियस बिजनेस्में व्य से पूलिक्त आपका परसेप्शनन वह इस वीडियो में पूरी तरह से присkat हो ड्रटाइब विल्मार 1999 में अडानी और विल्मार गुरुप का जोन पेंच है वैसे अडानी विल्मार के बारे में सब्सक्राइब के बारे में जान लेना है 83 परसेंट एडिबल ओईल से आता है 12 परसेंट एफंसीजी सेक्टर से और बचवा 5 परसेंट इंडेस्ट्रियल इसेशनल से आता है अड़ानी विल्मार अड़ानी विल्मार का 27 जुन्वरी 2022 को आईप्यों लोंच होता है और सिर्फ दो मन्त में 237 पे लिष्ट हुआ स्टोक प्राइब वैसे अड़ानी के ओईल के सिग्मेंट की बात करें तो 42% परसेंट पाम ओईल से 22% सोयबिन ओईल से 12% संप्लार ओईल से 12% मस्टर ओईल से और 12% अधर ओईल से आता है लेकिन अड़ानी विल्मार ने कितनी जल्दी अपने रिवेन्यू और प्रोफित्स को डबल कर लिया लेकिन जो इंडिया है ना वो 64 पाम होईल इंडिया इंपोर्ट करता है यह जो पाम मिल से अलग रखती है अदानी विलमार का विलमार गृयुप से जोइंट वेंच़र का तुं और दूसरा है logistic पोर्ट इंफ्रेस्टेक्ट्टर अडानी विलमार्ग पूरे वर्ड का 56% एडिबल ओयल मार्केट को कंट्रोल करती है इसके पीछे की जीनिस इस्टेटीज यह है कि जो मलेशिया और इंडोनेशिया से जो पाम ओयल इंपोर्ट होता है वो पोर्ट पर आता है पोर्ट से रिफाइनरी तक पोशने के लिए पेलेट ओयल टेंकर का यूज होता है जो कि दस दिन लगते तो पूरे ओयल को सप्लाई करने में रिफाइनरी तक लेकिन अब जो इस रुपोर्ट को देखिए अडानी ने दस किलमेंटर की पाइपलाइन का योगा कमेंट में जरूर बताना वीडियो अच्छे लेगे चेनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करना यार